वी बरकत जनाव जेनव है वारगां में उस दाद की शान में कलाम पढ़ रहा हूं मैं जिसने स्यदु शुहदा इमाम अली मकाम की शहादत के बाद कर्बला में सबसे अहल किरदार अदा की जिसका नाम स्यदा जैनब है जिसका नाम स्यदा बोलोगे तो इसला पढ़ लूँगा मैं मुफ्ति साथ को तो ऐसे ही रोका हुआ है मैंने अला कि ये कलाम मैं सुनाना चाहता हूं मुफ्ति साथ को लेकिन आप अगर भोलोगे तो मैं दरह पढ़ लूँगा इसका नाम स्यदा स्यदा जैनब है अब सुनो मैं आपको जुना तो स्यदा शुक्ति अना मुफ्ति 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 सुनीए का नबी के नूर की बरकत जनाब जनब है नबी के नूर की बरकत जनाब जनब है नबी के नूर की बरकत जनाब जनब है खदी जनानी के चेहरे काश्ट है सेनाब खदी जनानी के चेहरे काश्ट है सेनाब और अपने नाना की तीरत जनाब सेनब है और अबने नाना नारा ये तक्दीर नारा ये रिसालत तसक्रह एहले खमाइड तसक्रह एहले खमाइड और अख्राव्या को फ़ुए तरवे मुहम्ब अली तरवे जादे दूने हाथों को उटाएं एक मर्तमाब नारए हैदरी इस अनदाश से नहीं जरा मुहम्बथ से नारए है अजमत जैनब कुमर अजमत सियदा खदीचा हर जबा में रस खोल रहे हो जैसे जिबरील जबा खोल रहे हो जैसे दरबारे दमिश्क में जैनब का वो खिताब मिम्बर पे अली बोल रहे हो जैसे जैनब है नबी के नूर की बरकत जनावे जैनब है नबी के नूर की बरकत जनावे जैनब है खदी जनानी के चहरे काश्त है तेनाव और अपने नाना की सीरत जनाब जैनब है और अपने नाना की सीरत जनाब आए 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 अरे चक्माल वालो कहाँ खोए हो आए हाए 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 कहाँ खोए हो हली के घर की शराफत जनाब जैनब है हली के घर की शराफत जनाब जैनब है हुसेन तेरे लिए मैं फिल की तरफ नहीं देखना है हुसेन तेरे लिए रब ने उसको भेजा था हुसेन तेरे लिए रब ने उसको भेजा था हुसेन तेरे लिए रब ने उसको भेजा था के कर्बला की के कर्बला की जरूरत जनाब जैनब है के कर्बला की नारत प्रे नारत शालत या हुसेल, या हुसेल, या हुसेल, मुहम्मद अली खैजी क्या बात है यार सुभान लाँ सुभान लाँ, सुभान लाँ, हुँ, अली के घर की शेराफत जनाब जैनब है अब एक शेर पढ़ रहा हुँ, हैदर बाई जैसे आप खड़े हैं, वैसे पूरी मेफिल खड़ी देखना चाताउ हुँ जैसे आप गड़े हो नगैं वैसे पूरी मेफिल खड़ी देखना चाहता हूँ अभी नहीं शेर पड़ रहा हूँ आपको लगे कि वाकई शेर ऐसा है कि खड़े होके इसका इसका इस्तक्बाल करना चाहिए तो फिर तैयार रहे ना सुनो मैं आपको शेर सुना के जा रहा अली के लहजे में दुश्मन से बात करती थी किति खुटबे की अली के खुटबे की अड़ी के खुटबे की हैबत जनाब जेनब है अली के हुटबे की जोन हो कonneंकिके इस्तक्त करना ड़ं प्रबीर के प्रणा और अद्थ क्वरके अगर्ण से एवनौ कि न सित्वरेंग अगर्यार। कि अधियुक्तकरीड और जो भी शब्रमुद्यकु सीकी फीग्ति का मथ्षकी अधिया आपके अधियुक्तक है जैनब शबीर के मकसद का निगेवान है जैनब हर जल्म पे एक फद्ध का एलान है जैनब अभी जो मुसल्मानों में पर्दे का चलन है ये भी तेरी चादल का ही इहसान है जैनब और सजाद को चलते हुए खेमे से निकाला सजाद को चलते हुए खेमे से निकाला बंदे हुए हाथों में बड़ी चाद है जैनब आए हाए हाए ऐसे खड़े रहना एक एक हुसाइनी को सियता जैनब का वास दाए ऐसे खड़े रहना थोड़ी सी आवास मिंडू भाई अली के घर की शराफत जनाब जैनब है अली के लहजे में दुश्मन से बात करती थी अली के लहजे में दुश्मन से बात करती थी अली के खुदबे की अली के खुदबे की अली के खुदबे की हैबत जनाब जैनब है नारा लगाएंजोर से नारा ए तक्वीर नारा ए रिसालत नारा ए हैदी नारा ए हैदी हद्रते स्यदा जैनब नारा ए तक्वीर में एक मिनट अभी शेर पड़दू नारा जितनी मर्जी हो लगाना लेकिन देखता हूँ किसके थाथ नीचे रहते हैंimana देखता हूँ मैं ये जितने घुलाम मौला हुसिएन के खड़े आपे न मौला हुसिएन के नाम पर दीखता हूँ हाथ किसे नीचे रहते у peso कर धंड़ा बनाओ और हातों को लहरा के पढ़ना मेरे साथ अध्य के गरे की शेराफत जन coaching strengths वे रहें वो कर्बला में नजर आई मुर्टुजा की तरा वो कर्बला में नजर आई मुर्टुजा की तरा यजीतियों पे हाथ भागे यजीतियों पे यजीतियों पे कियामत जनाब जेनब है या उसे अली गर की शराफत जनाब प्रेबल अली के गर की शराफत जनाब कौन है या अली के घर की शराफत जनाब जैनब है अली के बटचो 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 अली के गर की शराफत जनाब जैनब एक शेर आपकी अजाज़त तो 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 और सुना दूँ आपको अजासत है है एदर भाई आपकी अजासत है बचा के लाई है कर्बल से अपने आपिद को बचा के लाई है कर्बल से अपने आपिद को बचा के लाई है कर्बल से अपने आपिद को अली की नसल पे अली की नसल पे रहमत जनाब जैनब है अली की नसल पे दूआ करो मौला हुसें भी खुश हो जाएं कर्बला वाला भी खुश हो जाएं मकसद जो होता है वही होता है तो आपको परवर्दिगार खुश कर देता है जरा मिल के बढ़ें अली के गहे की शराफत जनाब जैनब है के उनका गम ही बनेगा निजात का जरिया कमेटी वालो मैं अपनी नहीं बात करूँ सारे घुलामों की बात करूँ के उनका गम ही बनेगा निजात का जरिया के उनका गम ही बनेगा निजात का जरिया मेरे लिए मेरी मेरे लिए मेरी जलत जनाब जनब है मेरे लिए मेरी जननत जनाब जनब है मेरे लिए मेरी जननत जननाब जनब है मक्ता ये एक सेयद का लिखा हुवा कलाम है एक सेयद जादे का कलाम है लिखा हुआ और इस मक्ते का जो दूसरा मिस्रा है उसमें एक ऐसे लफ़ का इस्तेमाल हुआ है जो सेयद के लावा गैर सेयद कर भी नहीं सकता है ख़फिल भाई सुने गा अली के घर की शराफत जनाब जैनब है जो बख्षवाएगी महशर में तेरी नसलों को वो तेरी फूफी वो तेरी फूफी शबाहत जनाब जैनब है वो तेरी फूफी शबाहत जनाब जैनब है अली के घर की शराफत जनाब जैनब है अली के लो जैनब है अली के जनाब जैनब है